वांसल रेसीपी चैनल में आप सबी कह स्वागते ठंडो का सीजन आ चुका है और इस सीजन में आउला भरपूर मात्रा में मिलता है और आउला हेल्दी भी होता है इसलिए आज हम आपको आउले से अच्छार बनाना बताएंगे इसलिए हमने लिये हैं आउला आउला को दोकर हम दे इस कुईक पैन में डाल दिया है और पानी डाल कर गेस पर वोईल होने के लिए रख दिया है 10-15 मिट तक आउला को वोईल होने दें जिसलिकी आउला सॉफ्ट हो जाए पाज से 10 मिट हो चुके है आउला अची तरे से वोईल हो चुका है गेस को ओफ कर दें और आउले को ठंडा होने के लिए रख दें आगे की प्रोसीस हम तब ही कर पाएंगे जब आउला ठंडा होगा आउले ठंडा हो चुके हैं अब इनको पानी में से निकाल ले इस तरे से आउली के गुटली निकाल ले इसी तरह से हमें सारे आउले के गुटली निकालनी है हमने आउले के कली निकालनी है अब गेस पर इत्पैन रखें और इसमें सरसो का ओईल डाले ओईल को गरम होने दे ओईल गरम हो चुका है अब इसको 5-10 निट के लिए रहने दे इससे कि ये ठंडा हो जाए देखिए पाज से दस लिट हो चुके है तेल हलका सा गुनगुना है अब हम इसमें अचार का मसाला एट करेंगे ये हम मार्केट का रेडिमेट मसाला यूज कर रहे है अच्छी तरह से मिक्स करें अब आउले को मसाले में डाल दे और मिक्स कर दे अचार बनाते समय ध्यान रखें कि ओईल कुनगुना गरम हो कि अगर हम तेज गरम ओईल में मसाला डाल देंगे तो मसाला जल जाएगा इस तरह हमें ओईल को गरम करके पहले ठंडा करना है फिर ही मसाला डालना है स्वादी इस्टे आउले का अचार बनकर तयार है आप भी इस तरह से आउले का अचार बनाई है और इंजोई कीजिए अगर आपको हमाई वीडियो पसंद आए तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले और जादे से जादे शेयर करें धन्यवाद